साईराम बच्चों, पिछले सेशन में टीचर ने आपको ऊ की मात्रा सिखाई थी, जिसमें आपको टीचर ने ऊ की मात्रा के शब्द, ऊ की मात्रा के दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द और चार अक्षर वाले शब्द भी बताए थे। और बताया था कैसे आपको वाक्य बनाने हैं और आपको उंगली रखकर पढ़ना है। और टीचर ने ये भी कहा था कि नेक्स्ट सेशन में हम लोग आपकी अविरल टेक्स्ट बुक का लेसन करेंगे। तो बच्चों, चलिए आप अपनी बुक खोलिए, अविरल बुक खोलिए हिंदी की, और आप लेसन नंबर फाइव ऊ की मात्रा का लेसन खोलिए। लेसन जानने के लिए आप इंडेक्स में ढूंढ सकते हैं लेसन कौन से पेज पर है। तो बच्चों, पहले इंडेक्स देखिए। इंडेक्स में lesson number five page number thirty five पर है। खोला बच्चों? ठीक है। वहाँ पर आप आज की डेट डालिए। आज की डेट क्या है वो डालिए। अब चलिए बच्चों, हम चलते हैं लेसन की तरफ। लेसन नंबर फाइव ऊ की मात्रा। टीचर ने आपको ऊ की मात्रा बताई थी ना, कहाँ लगानी है? खड़ी पाई नीचे की तरफ लगानी है और सिर्फ र में ऊ की मात्रा साइड में लगती है, छोटे ऊ की और बड़े ऊ की। तो आइए बच्चों, चलिए हम शुरू करते हैं हमारा लेसन। उंगली रखकर आप उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। ऊ की मात्रा देख रहे हैं बच्चों? अब यहाँ नीचे आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं, इसे पढ़ने की कोशिश कीजिए।
हाँ शुरू कीजिए। उंगली रखिए और उसे पढ़ने की कोशिश कीजिए। क्या लिखा है? पहले तो आप चित्र देखिए। चित्र है और नीचे क्या लिखा है उसे पढ़ने की कोशिश कीजिए। क, छ को उ की मात्रा उ और आ, कछुआ। पढ़िए बच्चों। क, छु, आ, कछुआ। अब देखिए, नीचे है, ये क्या बना है? चित्र देखिए। ये है ब्रिज। ब्रिज को हिंदी में क्या बोलते हैं? टीचर ने आपको बताया था लास्ट टाइम। प को उ की मात्रा पु और ल, पुल। जब हम छोटी उ की मात्रा लगाते हैं तो हमारी आवाज़ छोटी हो जाती है। तो जब हम प को छोटे उ की मात्रा लगाएँगे तो बन जाएगा पु। आइए दूसरे शब्द पर चलते हैं। ये क्या कौन है? ये है च को उ की मात्रा चु, ह को छोटी की मात्रा ही और य को आ की मात्रा या, चूहिया। पढ़ा बच्चों? इसी तरह से आपको धीरे धीरे देखकर ध्यान से शब्द पढ़ने हैं और मात्राएँ जोड़कर सही उच्चारण करना है। अब देखिए चौथा शब्द कौन सा है? ग को छोटे उ की मात्रा गु और ड़ को छोटी की मात्रा ड़ी, य को आ की मात्रा या। गुड़िया। क्या है? गुड़िया। और अब चलते हैं हम आगे। समझिए और पढ़िए। यहाँ पर आपको देखना है और समझना है, उसके बाद आपको पढ़ना है। यहाँ पर कुछ वर्ड आपको दिए गए हैं जिसमें उ की मात्रा आपको नीचे लगानी है।
शब्द के अक्षर के नीचे लगानी है। तो आइए पढ़ते हैं पहला अक्षर क्या है, पहला शब्द क्या है? ध को उ की मात्रा धु और न, धुन। ब को उ की मात्रा बुन, बु और न, बुन। तो पढ़िए बच्चों, धुन, बुन। अब चलिए अगले अक्षर पर चढ़ते हैं। उंगली रखकर पढ़ना सीखिए बच्चों। स को छोटे उ की मात्रा सु और न, सुन। बोलिए, स को उ की मात्रा सु और न, सुन। चौथा अक्षर पढ़ने की कोशिश कीजिए। हाथ रखिए, उंगली रखिए और पढ़िए। च को उ की मात्रा चु और न, चुन। आइए एक साथ पढ़ते हैं। धुन, बुन, सुन, चुन। एक बार फिर, धुन, बुन, सुन, चुन। ये थे दो अक्षर वाले शब्द। अब चलिए नेक्स्ट लाइन पर चलते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं तीन अक्षर वाले शब्द। उंगली रखिए और पढ़िए। म, बोलिए म, ध को उ की मात्रा धू और र, मधुर। क्या हो गया? मधुर। फिर चलिए अगले शब्द पर चलते हैं। च, बोलिए च, त त को उ की मात्रा तु, र, चतुर। बोलिए चतुर। अब आइए अगले शब्द पर चलते हैं। अ, न न को उ की मात्रा नु और ज, अनुज। क्या हो गया? अनुज। अनुज यानी ब्रदर।
ब, ह ह को उ की मात्रा हु और त, बहुत। बोलिए बच्चों, बहुत। बहुत यानी बहुत हो गया, ज़्यादा हो गया। तो हमने चार अक्षर, तीन अक्षर वाले पढ़े, चार शब्द पढ़े, तीन अक्षर वाले। तो आइए मेरे पीछे रिपीट कीजिए। मधुर, चतुर, अनुज, बहुत। समझ में आया बच्चों? इस तरह से आपको छोटे छोटे अक्षर पहले पढ़ने हैं, मात्राएँ देखकर फिर शब्दों को धीरे धीरे पढ़ना है सही उच्चारण के साथ। अब आइए तीसरी लाइन पर। यहाँ पर है चार अक्षर वाले शब्द। अब यहाँ देखिए नीचे दो दो बार ऊ की मात्राएँ लगी हुई हैं। तो चलिए पढ़ते हैं हम लोग। च को ऊ की मात्रा चु, न चुन, म को ऊ की मात्रा मु, न मुन। क्या बन गया? चुनमुन। चुनमुन, बोलिए। चुनमुन। आइए अगले शब्द पर चलते हैं। म को उ की मात्रा मु, फिर है न, मुन। वापस म को उ की मात्रा मु और न, मुनमुन। फिर आएगा चुनमुन, मुनमुन। फिर है ब को उ की मात्रा बु और ल, बुल। इसी तरह से आगे भी ब को उ की मात्रा बु और ल, बुलबुल। बोलिए बच्चों, बुलबुल। अब अगले शब्द पर चलते हैं। ग को उ की मात्रा गु, म, गुम। स को उ की मात्रा सु और म, गुमसुम। तो हमने चार शब्द पढ़े। टीचर के पीछे रिपीट करिए। चुनमुन, मुनमुन, बुलबुल, गुमसुम। इसी तरह से आपको पढ़ना है। अब आइए चौथी लाइन पर।
यहाँ पर हाथ रखिए और पढ़ने की कोशिश कीजिए। प को उ की मात्रा पु, ज को आ की मात्रा जा, र को बड़ी की मात्रा री, पुजारी। क्या बन गया? पुजारी। बोलिए बच्चों, आपको इसी तरह से धीरे धीरे पढ़ना है। प को उ की मात्रा पु, ज को आ की मात्रा जा और र को बड़ी की मात्रा री, पुजारी। फिर आएगा स को उ की मात्रा सु, प को आ की मात्रा पा और र को बड़ी की मात्रा री, सुपारी। तो हमने क्या पढ़ा? पुजारी, सुपारी। सुपारी पता है ना, पान के साथ खाई जाती है। और पुजारी यानी जो पूजा करते हैं मंदिर में। अब आइए आगे बढ़ते हैं। स को छोटे उ की मात्रा सु, र को आ की मात्रा रा और ह को बड़ी की मात्रा ही, सुराही, सुराही। सुराही एक तरह का मटका होता है जिसका मुंह लंबा होता है, तो उसको बोलते हैं सुराही। फिर है क को उ की मात्रा को, म को आ की मात्रा मा और र को बड़ी की मात्रा री, कुमारी। तो हमने चार शब्द पढ़े। पुजारी, बोलिए बच्चों, पुजारी, सुपारी, सुराही, कुमारी। इस तरह से आपने शब्द पढ़े ऊ की मात्रा के। अब यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, ध्यान रखिए। जो टीचर ने आपको लास्ट सेशन में बताया था कि र को ऊ की मात्रा जब लगानी है तो हम जैसे बाकी अक्षरों को लगाते हैं नीचे की तरफ, वहाँ न लगा के हम साइड में लगाएंगे। तो यहाँ देखिए, र को ऊ की मात्रा रु, छोटे ऊ की मात्रा, र को ऊ की मात्रा रु और क रुक, और र को छोटे ऊ की मात्रा और च को छोटी की मात्रा रुचि। क्या बन गया? रुचि। इस तरह से बच्चों आपको लेसन धीरे धीरे उंगली रखकर पढ़ना है। अब चलिए हम चलते हैं अगले पेज पर। यहाँ पर लिखा है, बोलिए और अंतर समझिए। यहाँ पर आपको बोलना है और दो अक्षरों में आपको अंतर समझना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या लिखा है? क और ल, कल। और जब हम क को छोटे उ की मात्रा लगाते हैं तो बन जाता है कु। कु और ल, कुल। तो अंतर समझ में आया? डिफरेंस समझ में आया? कल यानी कल, कुल कुल यानी पूरा मिला के कुल। तो दोनों अक्षर में फर्क हो गया ना मात्रा लगाने से? इसी तरह से आपको अंतर समझना है। अब देखिए यहाँ पर है ध और न, धन। धन यानी रुपया, पैसा, जितना भी आपके पास धन है। और उसी को ध को अगर हम उ की मात्रा लगा देते हैं तो ये बन जाता है धु और न, तो बन गया धुन। अब देखिए बच्चों, धन और धुन, धुन मतलब ट्यून, दोनों अक्षर में फर्क हो गया। जैसे ही हमने मात्रा लगाई, अंतर आपको समझ में आया, धन और धुन। तो बच्चों इसी तरह से आपको अंतर समझना है और बोलना है। कल कुल, बोलिए, कल कुल, धन धुन। इसी तरह से यहाँ पर भी देखिए, प और ल, पल। और जैसे ही हम प को उ की मात्रा लगाते हैं तो ये बन जाता है पु और ल, पुल। तो पल मतलब क्षण, सेकेंड्स, और पुल यानी ब्रिज। पल पुल, बोलिए बच्चों, पल पुल। फर्क हो गया, अंतर आ गया दोनों अक्षरों में। उसी तरह से ग और म, गम, गम। अब ग को अगर हम उ की मात्रा लगाते हैं तो बन जाता है गु और म, गुम। अब यहाँ देखिए, गम यानी सैड और गुम यानी खो जाना, गुम हो जाना। दोनों अक्षर में अंतर हो गया। इसी तरह से आपको दोनों अक्षर में अंतर समझना है और पढ़ना है। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं।
हम आगे बढ़ते हैं इस पर। ये हो गया गुम। अब आया चित्रों के नाम पूरे कीजिए। अब यहाँ पर आपको देखना है चित्र और वहाँ पर ब्लैंक दिया है, वहाँ पर आपको लिखना है। क्या लिखना है? आप पहले पिक्चर देखिए। यहाँ पर डैश और ली और पिक्चर है आपका, किसका पिक्चर है? कुली। कुली पता है ना, ट्रेन में जो सामान ढोते हैं उनको बोलते हैं कुली। तो हमें यहाँ क्या लिखना है? ब्लैंक में लिखना है क और उसको छोटे उ की मात्रा देनी है। तो क और छोटे उ की मात्रा कु, ली, ली ऑलरेडी दिया हुआ है, तो ये बन गया कुली। क्या बन गया? कुली। यहाँ पर देखिए दूसरा चित्र, ये किसका चित्र है? ये है मुरली। क्या है? मुरली। अब यहाँ पर मुंह दिया गया है तो आपको बीच में लिखना है। क्या लिखेंगे आप? म को ऊ की मात्रा मुंह, बीच में डैश और ली, आपको लिखना है र। तो लिखिए र, मुरली। क्या बन गया? मुरली। अब चलिए आगे। आगे एक चित्र है जो है पुल। क्या है? पुल। तो आपको प को उ की मात्रा दी गई है, आपको ल लिखना है, पुल। तो बन जाएगा पुल। समझ में आया बच्चों? यहाँ पर आपको एक हट दिख रहा है, हट यानी कुटिया। तो आपको क्या लिखना है? टिया दिया गया है, आपको लिखना है कु। तो आप लिखेंगे क और क को उ की मात्रा, कुटिया। क्या बन गया? कुटिया। इसी तरह से बच्चों आपको नाम पूरे करने हैं। तो बच्चों आगे का भाग हम अगले सेशन में पढ़ेंगे।